नमस्कार, 10 मिनिट किचिन में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे ड्राइ वाली पाउडर वाली वीप क्रीम तो चलिए वीप क्रीम बनाना शुरू करें इससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए और कमेंट्स में लिखके बताईए कि आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा तो वीपिंग क्रीम घर पे असानी से बनाने के लिए असे मैंने इस पैकेट में से एक कप ये वाला पाॉडर लिया है तो इसमें ये थंडा दूर दाल देंगे अब इसमें ड्राइव वीपिंग पायडर दाल देंगे अब ये अब इसको वीप करेंगे है अगर आपके पास ठंडा दूद में है तो आप पाउडर मिलाके 10-15 मिनिट के लिए फ्रीजर में रख दें तब भी ऐसे ही बनती है यह विपिंग त्रीम तयार हो गई है बनके अब हम इसको किसी बाउल में निकालते हैं इसको बनाना बहुत इजी है और यह बीडियो आपके पास बिल्कुल लाइब जा रहा है इसमें कोई एडेटिंग नहीं होगी थोड़ी सी कल बनाई थी मैंने केक की आइसिंग करने के लिए उसको भी हम इसमें मिक्स कर देंगे और काम में ले लेंगे दोनों मिक्स होके भी बिल्कुल ऐसा ही बनेगा क्रीम ऐसी ही बनेगी एक दम स्मूद अगर आपके पास कभी बच जाए तो आप भी इसको ऐसे काम में ले सकते हैं मिक्स कर सकते हैं यह नई क्रीम मत बनाएं उसमें तो क्रीम बेस्ट नहीं होती है यह देखिए पुरानी क्रीम मिक्स होते भी कितनी अच्छी वीपिंग क्रीम बनी है इससे केक पर बहुत अच्छी आइसिंग होती है तो आप भी तयार कीजिए, ऐसे ही विफिंग क्रीम और अच्छा सा केक की आइसिंग कीजिए, सुन्दर सा केक बनाईए, बनाईए, आइसिंग लोगों को खिलाईए, खाईए और कमेंट्स में लिखके बताईए कि आपको हमारा ये छोटा सा वीडियो कैसा लगा, थेंक मिलते हैं अगले वीडियो में